Hello everyone, welcome to my channel Rasoi lab. आज हम बनाएंगे रक्षाबंधन के लिए स्पेशल मिठाई। आपको ना घी की ज़रूरत है, ना मावा, ना चाशनी, सिर्फ तीन चीज़ों से बनाएंगे इस मिठाई को। इस मिठाई का यूनिक नेम kaju katli बहार, जो स्पेशल मिठाई है, जो बिल्कुल दस मिनट में बनके रेडी हो जाएंगे। अब बिल्कुल सॉफ्ट, मुंह में घुल जाने वाली। तो चलिए इसकी रेसिपी शुरू करते हैं। मिठाई बनाने के लिए सबसे पहले काजू लेंगे। तो मैंने डेढ़ सौ ग्राम काजू लिया है। आप छोटे छोटे टुकड़े वाला भी काजू ले सकते हैं। अब इसमें कच्चा दूध आधा कप डाल देंगे और इसको दो घंटे के लिए भिगो के रख देंगे। जितना काजू लिए हैं उतना ही पनीर भी लेना है। अब दो घंटे हो गए हैं। अब काजू को देख लेते हैं। तो ये देखिए काजू का साइज भी बड़ा हो गया है फूल के। अब हम इसका एक स्मूथ बैटर तैयार कर लेते हैं। और पनीर को मैंने छोटे छोटे पीसेज में कट करके रख लिया है। ये भी लगभग डेढ़ सौ ग्राम है, बराबर मेजर करके लेना है। तो सबसे पहले इसमें हम दूध नहीं डालेंगे, इसी तरह हम इसको पीसेंगे, थोड़ा सा ड्राई हो जाएगा। तो ये देखिए हो गया। अब इसमें थोड़ा थोड़ा दूध डाल के हम इसका एक स्मूथ बैटर तैयार करेंगे। तो काजू और पनीर को एक साथ डाल के नहीं पीसना है, क्योंकि वो अच्छे से बैटर तैयार नहीं होगा। तो ये अब हो गया है। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पनीर करके इसमें डालेंगे। जार थोड़ा छोटा है, आप बड़ा जार ले सकते हैं, तो उसमें पूरा पनीर डाल के आप पीस सकते हैं। इसी तरह थोड़ा थोड़ा डाल के हम इसका एक स्मूथ पेस्ट तैयार कर लेंगे और बीच बीच में चम्मच से चलाते रहेंगे, क्योंकि जो पनीर है ना वो जार में चिपकने लगता है। और जब इसको हम चलाएंगे मिक्सी में तो थोड़ा ऑन ऑफ करके ऐसे चलाते रहेंगे, जिससे यह बहुत अच्छे से पेस्ट तैयार हो जाएगा। ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है मिठाई बनाने का, ये बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप भी ज़रूर एक बार इसे बनाइए। ये देखिए बिल्कुल इसका कलर भी चेंज हो गया है, वाइट, और ये रेडी हो गया है। अब इसको बर्तन में निकाल लेते हैं। और इसमें हाँ पानी एकदम ना यूज करें, क्योंकि जार में जो चिपका हुआ है उसे फेंकेंगे नहीं, उसमें दूध डाल के और उसको अच्छे से एक बर्तन में निकाल लेंगे। अब इस कढ़ाई में पेस्ट को डाल देंगे और घी डालने की ज़रूरत नहीं है और गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। डालने के बाद थोड़ा सा ये कढ़ाई में चिपकेगा तो इसे कंटिन्यू चलाते रहेंगे। लगभग इसे दस मिनट तक भूनेंगे। तो आपको बहुत जल्दी नहीं है तो इसे लो फ्लेम पे भी भून सकते हैं और इसे देखिए इस तरह कंटिन्यू चलाते रहेंगे। तो मैंने और सारे मिठाई का चैनल पे डाल रखे हैं, मेरे डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक में देख सकते हैं। और कोई भी आपको रेसिपीज लगता है कि ये बनाना चाहिए तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं, ताकि हम और सारे रेसिपीज आप तक पहुंचा सकूं। तो ये देखिए चलाते चलाते इसका कलर भी चेंज हो गया है ना, ज़्यादा कलर चेंज नहीं करना है, और ऑयल भी रिलीज हो गया है। ये देखने में एकदम सॉफ्ट लग रहा है। तो इसी तरह हम इसे कंटिन्यू चलाते रहेंगे और इसमें चीनी डाल देंगे। तो आप ज़्यादा या कम डाल सकते हैं इसमें चीनी। और थोड़ा सा ये चीनी डालने के बाद थोड़ा ये मेल्ट होगा, तो इसको भी थोड़ा सा हम दो से तीन मिनट तक इसी तरह भूनेंगे।
तो ये देखिए बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है। अब हम इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि गार्निश के समय हम इसमें थोड़ा सा इलायची डालेंगे। तो इसमें थोड़ा सा डाल दें हम इलायची। तो ये देखिए ऑयल दिखने लगा है, इसीलिए मैंने बोला कि इसमें घी डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि जो पनीर है ना उससे घी निकलता है। तो ये अब हो गया है रेडी। अब इसको थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे और एक बार इसको हम हाथ में लेके चेक कर लेंगे कि ये हाथ में अच्छे से लोई टाइप बन रहा है कि नहीं। तो ये देखिए बनने लगा है। अब इसको ठंडा करके एक बर्तन में निकाल लेंगे। तो ये बिल्कुल सॉफ्ट होता है, एकदम बिल्कुल मुलायम। तो ये एक मैंने थाली लिया है, इसमें थोड़ा सा घी ग्रीस कर लेंगे जिससे ये चिपके नहीं, और इसमें डाल के हम स्क्वायर शेप में इसको हम दे देंगे। तो देखिए, और इसको नॉर्मल टेम्परेचर पे दस से पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे। अगर आपको बहुत जल्दी है तो आप इसे फ्रिज में रख सकते हैं। तो ये थोड़ा सॉफ्ट होता है तो इसको चाकू से हम धीरे धीरे थोड़ा काटेंगे। तो ये ठंडा हो गया है, थोड़ा हल्का गर्म ही है, तो इसको ऐसे सावधानी से थोड़ा काटेंगे क्योंकि ये टूटने लगता है। तो इसी तरह हम छोटा छोटा पीसेस तैयार कर लेंगे। अब इसका छोटे छोटे पीसेस तैयार कर लिए हैं। अब इसको हम गार्निश कर लेते हैं। तो देखिए बिल्कुल सॉफ्ट लग रहा है। अब हम इसको गार्निश करने के लिए पहले एक स्टिक लेंगे, उस स्टिक से हम हल्का सा प्रेस करेंगे जिससे बहुत अच्छा डिज़ाइन का मिठाई बनेगा। तो ये देखिए दो लाइनिंग का हम प्रेस कर दिए इसको। अब हम इसमें गार्निश के लिए पिस्ता ले लेंगे और इलायची के दाने और केसर के धागे, और इसे हम देखिए कैसे गार्निश कर रहे हैं। तो पहले पिस्ता को चिपका ले, उसके बाद केसर। ये देखिए देखने में बिल्कुल अच्छा लग रहा है ना। इसी तरह हम सारे को गार्निश करते जाएंगे। ये हमारा kaju katli बहार मिठाई रेडी हो चुका है। तो मेरे तरफ से आप सभी को राखी की ढेर सारी शुभकामनाएं। ये मिठाई मेरे तरीके से एक बार बनाएं और मुझे कमेंट में बताएं कैसा बना है। अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें ताकि और सारे नए नए रेसिपीज आप तक पहुंचा सकूं। मेरे वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए thank you so much.